आज की हमारी जो वीडियो है that is related to correlation. Correlation basically दो वेरिएबल्स का रिलेशनशिप कहलाता है। अब ये दो वेरिएबल्स जो है कोई फिनोमेना भी हो सकता है, दो मैथमेटिकल वेरिएबल हो सकते हैं, स्टैटिस्टिकल वेरिएबल होते हैं जो कि वेरी करते हैं, जो कि एसोसिएटेड होते हैं, जो कि हमेशा ये हो सकता है कि वो चेंज हो सकते हैं और ये साथ हमेशा हो भी सकते हैं और इनको हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये जो है वो कोई ना कोई इनकी जो डिग्री है वो चेंज हो सकती है। जो पर्पस है किसी भी कोरिलेशन को चेक करने का, कोरिलेशन हम इसलिए यूज़ करते हैं ताकि हम देख सकें पर्टिकुलरली रिसर्च में, ताकि हम डिटरमिन कर सकें कि किसी भी चीज़ का अगर दो वेरिएबल्स हैं, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, डिपेंडेंट वेरिएबल है, तो उनका रिलेशनशिप कौन सा है, क्या उन दोनों का जो रिलेशनशिप है वो आ, किस तरह का है और उनमें जो रिलेशनशिप है वो किस तरह से हम मेजर कर सकते हैं। कोरिलेशन अगर रिसर्च के पर्सपेक्टिव से देखें तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस इसलिए रखता है क्योंकि हमारे जो बहुत ज़्यादा जो हाइपोथेसिस बने हुए होते हैं उनका ज़्यादातर जो इन्हिसार होता है वो कोरिलेशन पे होता है या लैक ऑफ कोरिलेशन कि कोई चीज़ हम अज्यूम यही करते हैं कि किसी का या तो दो सिग्निफिकेंट रिलेशनशिप होगा, सिग्निफिकेंट इफेक्ट होगा, या जो है किसी का इसका कोई रिलेशनशिप या इसका कोई डिफरेंस नहीं है। यही हम चीज़ हाइपोथेसाइज करते हैं या टेंटेटिव गेस लगाते हैं और उस चीज़ को मेजर करने के लिए हम फिर कोरिलेशन का सहारा लेते हैं। हम देखते हैं कि वेदर जो हम असेस करने जा रहे हैं, हम जो चेक करने जा रहे हैं, क्या उसका रिलेशनशिप आपस में है या नहीं। इस चीज़ का ज़्यादातर हमें इसी आ, हम कोई क्वेश्चनेयर बनाते हैं, हम पैरामीटर्स देखते हैं कि वेदर जो हम कोई चीज़ पूछने जा रहे हैं तो हमारे जो क्वेश्चंस हैं, जो नंबर ऑफ आइटम्स हैं, वो एक दूसरे के साथ कोरिलेट करते हैं या नहीं, वो रिलेट करते हैं या नहीं करते। कोरिलेशन अगर स्टैटिस्टिकल टर्म्स में देखें तो ये बेसिकली रिलेशनशिप किसी भी दो वेरिएबल्स को चेक करने के लिए लगाया जाता है। ये वेरिएबल्स आप ना तो इनको मैनिपुलेट कर सकते हैं ना कंट्रोल कर सकते हैं, रादर आप सिंपली इनको ऑब्जर्व करते हैं कि वेदर जो आपने लेट सपोज अगर कोई आ, किसी भी चीज को टेस्ट करने के लिए आपने क्वेश्चनेयर बनाया है, वो क्वेश्चनेयर क्या वो सारे क्वेश्चंस एक दूसरे को रिलेट करते हैं, वो कोरिलेट करते हैं, उस चीज को पूछते हैं कि इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल में रिलेशनशिप है या नहीं। सपोज अगर आप एग्जांपल ले लें कि फॉर एग्जांपल कोरिलेशन चेक करना है, तो क्या किसी के ब्रेन साइज का हम इंटेलिजेंस के साथ कोरिलेशन देख सकते हैं या नहीं देख सकते हैं। जैसे कि सपोज अगर कोई रिसर्चर है, वो आईक्यू टेस्ट करना चाहता है किसी भी एक इंडिविजुअल चाइल्ड का, तो अब उसका जो तरीक़ेकार होगा या उसका जो स्टेप्स होंगे वो ये होंगे कि सबसे पहले वो ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स को देखेंगे और उनकी डिफरेंट फैमिली जो डिफरेंट फैमिली बैकग्राउंड से आ रहे हैं, अब उनको ऑब्जर्व करने के लिए, उन सारे बच्चों का आईक्यू टेस्ट करने के लिए उनकी फैमिली मेंबर्स से उनका कोऑर्डिनेशन होगा, उनसे वो बातचीत करेंगे, उनका जो है वो पूरी बैकग्राउंड देंगे, हिस्ट्री लेंगे कि ये इनके बेसिकली इस बच्चे का जो बैकग्राउंड है, फैमिली बैकग्राउंड है, वो किस तरह का है, फैमिली में बाकी सारे इसके सिबलिंग्स, इसके पेरेंट्स, इसके बाकी भी अगर कोई लोग हैं तो वो उनको देखेंगे कि वेदर वो उनमें और इनके जो आईक्यू लेवल में कितना डिफरेंस है या वाकई इस बच्चे का आईक्यू लेवल इसके मुताबिक है या नहीं। फिर वो इस तरीके से ऑब्जर्व करते हैं डिफरेंट बच्चों को इंडिविजुअली, उन सारे ग्रुप के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनके हर एक फैमिली मेंबर्स के साथ वो ऑब्जर्वेशन करते हैं, मीटिंग्स करते हैं और मीटिंग में ऑब्जर्व करते हैं कि इस बच्चे का जो आईक्यू लेवल है वो इसलिए इस तरह से है क्योंकि इसकी पूरी फैमिली जो एक आईक्यू लेवल की, हाई आईक्यू लेवल की है या लो आईक्यू लेवल की है। इसका एक और एग्जांपल अगर हम देखें, किसी का डायरेक्ट कोरिलेशन देखना है तो जैसे स्मोकिंग है उसका लंग कैंसर के साथ डायरेक्ट रिलेशनशिप है कि जितना कोई ज़्यादा स्मोकिंग करेगा उतना उसके जो लंग्स हैं वो डैमेज होते जाएंगे, अल्टीमेटली वो लंग कैंसर का शिकार हो सकता है। या अगर किसी का अगर आप कोई इस तरह से कहें कि there is no relationship, there is no correlation, तो फॉर एग्जांपल अगर कोई बहुत ज़्यादा थिन है या बहुत ज़्यादा थिक है तो उसकी जो स्टेट ऑफ हैप्पीनेस है उससे आप जज नहीं कर सकते कि किसी का फिजिकल जो अपीयरेंस है वो किस तरह से है, और वो फिजिकल अपीयरेंस को आप देख के कह सकें कि ये बहुत ज़्यादा हेल्दी है या ये बहुत ज़्यादा जो है वो ये खुश है या ये ना खुश है। कैरेक्टरिस्टिक्स अगर रिलेशनशिप के देखें तो वो एक डायरेक्शन में जो रिलेशनशिप है, डायरेक्शनल या डायरेक्शन रिलेशनशिप जो होते हैं वो पॉजिटिव रिलेशनशिप होते हैं, जिसमें एक्स अगर वेरिएबल इंक्रीज होता है तो वाई वेरिएबल भी साइमल्टेनियसली इंक्रीज होता है, या एक्स वेरिएबल डिक्रीज हो रहा है तो जो वाई जो वेरिएबल है वो डिक्रीज भी हो रहा है। अगर आप इसको डिमांड एंड सप्लाई में देखें या तो आपको प्राइस और डिमांड का अगर पॉजिटिव रिलेशनशिप देखना है, अगर प्राइस इंक्रीज होती है तो सप्लाई इंक्रीज होती है। इसी चीज़ का अगर आप नेगेटिव में देखें तो जैसे जैसे प्राइस इंक्रीज होती जाती है वैसे वैसे आपकी डिमांड जो है वो डिक्रीज होती जाती है किसी भी कमोडिटी की, किसी भी सर्विसेज की। अगर नेगेटिव कोरिलेशन होता है तो वो डेफिनेटली इसी इसी के ऑपोजिट जाता है, जो पॉजिटिव डायरेक्शन होती है या पॉजिटिव कोरिलेशन होता है, वो हमेशा एक चीज़ के इंक्रीज होने से दूसरी चीज़ भी इंक्रीज होती है या एक चीज़ के डिक्रीज होने से दूसरी चीज़ भी डिक्रीज होती है। That is basically the direction, one direction में, या तो दोनों नेगेटिव में है या दोनों पॉजिटिव में। Direction of relationship is identified by the sign of a positive indicates positive अगर साइन है दैट मीन्स कि आपका रिलेशनशिप पॉजिटिव है, और अगर नेगेटिव साइन नजर आता है तो दैट मीन्स कि रिलेशनशिप आपका नेगेटिव में है। अगर आप फॉर्म ऑफ रिलेशनशिप में देखें तो ये बेसिकली वो मेजर करते हैं कि स्पेसिफिक जो डाटा है वो हमें क्या बताती है कि इस डाटा में जो रिलेशनशिप है, कोरिलेशन है, वो किस तरह का है। Either it is positive one और it is the negative one. Linear correlation measure करता है कि how well data points fit on a straight line. For example अगर आप डिग्री ऑफ रिलेशनशिप देखना चाहें तो डिग्री ऑफ रिलेशनशिप में न्यूमेरिकल वैल्यू होते हैं कोरिलेशन के, जैस, जिसमें पॉजिटिव कोरिले पॉजिटिव वन से लेके नेगेटिव वन तक है। और जो परफेक्ट कोरिलेशन होता है वो हमेशा आपका वन पे इंडिकेट करता है और जिसको हम परफेक्ट फिट कहते हैं, जिसको इंडिकेट अगर करना हो तो आप प्लस वन पॉइंट जीरो जीरो कर देते हैं, जो कि परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन कहलाता है। वेयर एज अगर माइनस वन पॉइंट जीरो जीरो आप लिखते हैं, इंडिकेट करते हैं, लिखते हैं, that indicates a negative correlation के इसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है कि जब जब कोई चीज़ इंक्रीज होती है, जैसे जैसे अगर टीचर्स अगर इफेक्टिवली नहीं पढ़ाते तो वैसे ही uh, जो है स्टूडेंट्स की uh, जो एफिशिएंसी है, उस स्टूडेंट की लर्निंग है, वो डिक्रीज होती जाती है। ये तो आपका हो गया एक डायरेक्शन में पॉजिटिव आपको नजर आता है, नेगेटिव रिलेशनशिप है। और अगर इस तरीके से अगर हम देखें कि जैसे जैसे इफेक्टिव टीचिंग है तो इफेक्टिव लर्निंग होगी, then that is a positive relationship. Correlation of zero in the, अच्छा जी, नेगेटिव जो है वो उसमें ये भी है कि जैसे बेसिकली uh, यही है कि आपकी अगर इफेक्टिव टीचिंग नहीं है तो डेफिनेटली, और उसके बावजूद अगर कोई स्टूडेंट्स इफेक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं, इफेक्टिवली लर्न कर जाते हैं, तो इसको आप रिलेट कर सकते हैं कि ये तो नेगेटिव रिलेशनशिप हो गया, क्योंकि अगर टीचर सही पढ़ा नहीं रहे तो बच्चे सही पढ़ कैसे रहे हैं। आप इस चीज़ को छोड़ दें कि उन्होंने कोई और सर्विसेज, कोई और जो है रिसोर्सेज यूज़ किए, अगर सिर्फ इस चीज़ को मेजर किया जाए तब अगर इस तरह को हम देखेंगे then that would be a negative impact और नेगेटिव कोरिलेशन। और जो कोरिलेशन जीरो इंडिकेट करता है या जीरो लिखते हैं उसका मतलब ये है कि कोई रिलेशनशिप नहीं है, कोई इसमें हम इसको फिट ही नहीं कर सकते।
अच्छा, Pearson Correlation मोस्टली हम इस पियर्सन Pearson Correlation जो है वो यूज करते हैं, जिसमें जिसको पियर्सन प्रोडक्ट मोमेंट कोरिलेशन भी कहा जाता है, जिसको आर के साथ डिनोट किया जाता है। इसमें जो हम प्रेडिक्ट करते हैं कि हमारे जो दो वेरिएबल्स हैं वो सिस्टमैटिक रिलेटेड हैं एक दूसरे के साथ, और ये तभी पॉसिबल होता है जब आप प्रिडिक्ट सही तरीके से करते हैं। और उस प्रिडिक्शन के लिए सबसे पहले जो चीज़ ज़रूरी होती है वो मेजर करना होता है कि आपकी वैलिडिटी क्या है। सपोज अगर कोई रिसर्चर जो है वो टेस्ट डेवलप करता है और उसमें स्टूडेंट्स की इंटेलिजेंस को मेजर करना चाहता है, तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि वो उस टेस्ट को ऐसा वैलिड बनाए, उसका टेस्ट इस तरह से हो कि वो वाकई बच्चे की इंटेलिजेंस चेक कर रहे हो, ना कि उस बच्चे की कोई इंटरेस्ट या कोई और चीज़ मालूम कर रहे हो जो कि इससे चीज़ रिलेवेंट रेलेवेंट ना हो। तो इंटेलिजेंस मेजर करने के लिए जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, जो आइटम ऑफ क्वेश्चन है, वो सारे के सारे रिलेटेड टू पर्टिकुलर जो पैरामीटर है उसी के अंदर ही आते हों। जैसे कि अगर हम वैलिडिटी की ज़्यादातर जो डेफिनेशन देते हैं, what you want to measure suppose to measure that. For example, अगर जैसे हम एग्जांपल देते हैं, थर्मामीटर को बुखार चेक करने के लिए यूज किया जाता है, ग्लूकोमीटर है, इस तरीके से आपका बीपी एपरेटस है, इस ये सारे तभी अच्छे तरीके से काम करेंगे जब उनको आप सही और वैलिड तरीके से यूज करेंगे। अगर वो वैलिड रिजल्ट्स देंगे तब तो वो वैलिड है। और यही चीज़ अगर हम एजुकेशनल रिसर्च में देखें या आप कोई भी रिसर्च में देखें तो हमेशा वो जो आपका टूल, जो इंस्ट्रूमेंट है, वो जब उस पर्टिकुलर चीज़ को मेजर करेंगे और एक्यूरेटली मेजर करेंगे, that means that tool is reliable और valid. Then it comes reliability. Reliability validity से ही डिटरमिन होती है। जब हम कोई भी चीज़ रिलायबिलिटी देखते हैं, कोई चीज़ हमने देख ली कि ये वैलिड है, फॉर एग्जाम्पल एक क्वेश्चन है जो बच्चे की इंटेलिजेंस को चेक कर रहा है, तो वो कब तक वैलिड है? जब तक वो उसकी वैलिडिटी हमने चेक की कि ये जी क्वेश्चन इसी तरीका है, ये क्वेश्चन बच्चे की इंटेलिजेंस को ही चेक करता है। लेकिन जब हम कोरिलेशन चेक करने के लिए रिलायबिलिटी को देखते हैं तो रिलायबिलिटी हमेशा ये बताती है कि जो आपका आ, हम कंसिस्टेंसी है, जो कोई भी आपके जो फॉर एग्जांपल जो आ, इन आपका जो इंटेलिजेंस इंटेलिजेंस टेस्ट करने के लिए आपका जो टूल है वो वाकई रिलायबल है या नहीं, क्योंकि आप नंबर ऑफ टाइम्स उसको अटेम्प्ट करेंगे, आप उसको अप्लाई करेंगे। और रिलायबिलिटी हमेशा इस चीज़ में देखी जाती है कि जो आपके क्वेश्चंस हैं वो वाकई ही उस चीज़ को मेजर कर रहे हैं, जैसे हमने वैलिडिटी में देखा, लेकिन रिलायबिलिटी भी उसी चीज़ का ही दूसरा पार्ट है।
कि जब तक वो टेस्ट आपका उस चीज़ को मेजर नहीं करता जिस चीज़ के लिए वो बना गया है, या जो क्वेश्चंस हैं वो उसी चीज़ को पूछने के लिए जिस भी, फॉर एग्जांपल अगर किसी की रेडीनेस चेक कर रहे हैं कि वेदर आप लोगों को ऑनलाइन क्लासेस पसंद है या नहीं पसंद, तो उसके लिए जो सवालात पूछे जाएंगे वो सारे क्वेश्चंस उसी चीज़ को, पर्टिकुलर चीज़ को ही जब डील करेंगे, जब उन्हीं चीज़ों को वो बार बार पूछेंगे, that means हम, और ओवर द टाइम पीरियड एक बार आपने टेस्ट लिया, फिर दोबारा आपने टेस्ट लिया, फिर फिर जब भी आपने टेस्ट लिया और उसके रिजल्ट्स कंसिस्टेंटली सेम आ रहे हैं, that means आप कह सकते हैं कि that the instrument is reliable, valid and reliable as well. अगर हम साइकोलॉजिकल थीरीज में देखें तो स्पेसिफिक जो प्रेडिक्शन की जाती है रिलेशनशिप की, वो दो वेरिएबल्स के अकॉर्डिंग की जाती है, जैसे कि थॉर्नडाइक का है या आप स्किनर का देख लें तो उनका बेसिकली जो टेस्ट होता है वो ये देखता है कि दो वेरिएबल्स हैं, एक डिपेंडेंट वेरिएबल है, एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। क्या डॉग को जब वो मीट देते हैं या फिश देते हैं, डिफरेंट बुक्स में डिफरेंट चीजें लिखी हुई हैं, तो उसकी वजह से उसका जो स्लैब स्लेविया है वो कितना जनरेट होता है, वो उसको कितना थर्स्टी या उसको कितना हंगर हंग्री फील करता है और उसकी वजह से वो कितना डिपेंडेंट होता है। तो ये सारी चीजें जो भी प्रैक्टिकली उन्होंने प्रैक्टिकल किया है, तो वो ये चीज देखने के लिए कि वेदर अगर एक आपका जो वेरिएबल है उसके इंक्रीज होने से या उसके मौजूद होने से दूसरा जो वेरिएबल है डिपेंडेंट या इंडिपेंडेंट वो कितना ज़्यादा इफेक्ट होता है। अगर यही चीज़ ब्रेन साइज के मुताबिक, लर्निंग एबिलिटी के मुताबिक देखते हैं साइकोलॉजिस्ट, तो फिर पेरेंट्स के आईक्यू टेस्ट के साथ साथ बच्चे का आईक्यू टेस्ट भी लिया जाता है ताकि दोनों को मैच किया जाए और फिर अंडरस्टैंड किया जाए whether the IQ test of both the parents and student or the child is same or not, is it is correlating to each other or not. In case के prediction जो हमने की है, जो आ, हम correlation, हम prediction जो करते हैं, जो hypothesis बनाते हैं, वो उसको चेक करने के लिए हमेशा हम दो variables को ही इस्तेमाल करते हैं। Then it comes Spearman correlation. Most commonly जो हम स्पेयरमैन कोरिलेशन यूज करते हैं वो हमारा लीनियर रिलेशनशिप शो करता है कि वेदर जो हमारा रिलेशनशिप है दो वेरिएबल्स का वो लीनियर रिलेशनशिप है, ये जो है इंटरवल रेशो के लिए यूज होता है या जो इंटरवल या रेशो डाटा के लिए। अगर हम इसको मेजर करें और हम देखें कि किसी भी दो वेरिएबल का जो रिलेशनशिप है वो नॉन लीनियर रिलेशनशिप है या लीनियर रिलेशनशिप है, उस चीज़ को मेजर करने के लिए स्पेयरमैन कोरिलेशन यूज़ किया जाता है। और स्पेयरमैन कोरिलेशन हमेशा जब भी हम यूज़ करते हैं that is स्टैटिस्टिक्स में तो इसकी इंटरनल कंसिस्टेंसी देखते हैं। फॉर एग्जांपल आप क्वेश्चनेयर बनाते हैं और क्वेश्चनेयर में सारे के सारे आइटम्स आपको किसी पर्टिकुलर वेरिएबल को चेक करने के लिए आपने लिखे हुए हैं या बनाए हुए हैं, ताकि आप उसका रेस्पोंडेंट्स का जो एग्रीमेंट या डिसएग्रीमेंट देख सकें कि वेदर वो कितना एग्री है, कितना डिसएग्री है। अगर वो एग्रीमेंट के हिसाब से होंगे और यहाँ पे जैसे एग्जांपल दी गई है कि बाइक के हिसाब से अगर एग्रीमेंट के हिसाब से क्वेश्चन होंगे तो उनके आंसर्स यही होंगे कि I like to ride bicycle और I have enjoyed riding bicycle in the past या फिर डिसएग्रीमेंट है तो फिर वो ये कहेंगे कि I hate bicycles. इसी चीज से हमें अंदाजा हो जाता है, इसकी कंसिस्टेंसी से हमें पता चल जाता है कि वेदर जो हमारा जो क्वेश्चनेयर है वो सही कोरिलेशन उनके जो आइटम्स हैं वो कोरिलेट करते हैं या नहीं करते। अगर हम स्टैटिस्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, इंटरनल कंसिस्टेंसी किसी भी क्वेश्चनेयर की, किसी भी टूल की, किसी भी जो इंस्ट्रूमेंट है उसको चेक करने के लिए क्रॉनबैक अल्फा यूज किया जाता है। और स्टैटिस्टिकली अगर हम उसको देखें तो वो बेसिकली पॉइंट सिक्स जिसको सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट तक होना चाहिए तो फिर वो एक्सेप्टेबल होता है, क्योंकि हम इसलिए इस चीज़ को अज्यूम करते हैं कि जो क्वेश्चनेयर्स हैं, जो भी आइटम्स उसमें होंगे वो उस पर्टिकुलर वेरिएबल को चेक करते होंगे। अगर वो उस पर्टिकुलर वेरिएबल को चेक करते हैं और उनकी जो रिलायबिलिटी है या कोरिलेशन है वो 60 टू 70 परसेंट आ जाती है, 70 पे आ जाती है, that that would be more reliable. 80 तक भी हम इसको हायर इंडिकेट कर सकते हैं या गुड रिलायबिलिटी कह सकते हैं। लेकिन आपने देखा होगा कि अक्सर रिसर्चेज में हमें 0.95 या उससे भी हायर जो है वो रिलायबिलिटी नजर आती है, जो कि अंडरस्टैंडेबल नहीं है, एक्सेप्टेबल नहीं है। वो इसलिए कि वो जो 0.95 या उससे भी हायर जो रिलायबिलिटी होती है वो बेसिकली शो करती है कि आपके आइटम में कुछ, आपके क्वेश्चनेयर में कुछ ऐसे आइटम्स हैं जिनकी वजह, जिनके ऐड करने से आपकी रिलायबिलिटी तो इंक्रीज हो गई है, लेकिन उनके आइटम्स का क्वेश्चनेयर में होना या ना होना कोई मायने नहीं रखता। अगर आप उनको डिलीट भी कर दें, अपने उस क्वेश्चनेयर में से एलिमिनेट कर दें, तब भी आपकी रिलायबिलिटी सही साबित होगी अगर वो 60 टू 80 परसेंट तक आ, 80 तक आ जाती है। वो इसलिए कि मोस्टली अगर हम सवाल पूछते हैं कि डू यू लाइक मीट और how how do you love it, फिर what percentage would give would you give it, और या फिर इस तरह से आप सवाल पे सवाल पूछे जा रहे हैं जो कि रेलेवेंट है। तो अगर आपने एक बार सवाल पूछ लिया कि डू यू लाइक मीट, तो आप दूसरा सवाल ये पूछ पूछ सकते हैं कि If yes then which one, the white meat और द रेड मीट या जो भी है। तो इस तरह से आप सवाल उनसे पूछ सकते हैं। So this is basically Cronbach alpha जो हम यूज करते हैं वो उसी के जरिए हम देख सकते हैं कि जो इंटरनल कंसिस्टेंसी है, जिस inter consistency is basically thickness, कि कोई भी चीज आपकी जो मेजर कर रही है, जो क्वेश्चनर है, वो सही तरीके से सवाल अरेंज हुए हुए या नहीं अरेंज हुए हुए। जब हम अपने किन कुछ आइटम्स को निकाल देते हैं तो हमारी अगर रिलायबिलिटी 80 तक आ जाती है, जो कि पहले 95 तक थी, तो उसमें आपको आप जस्टिफाई करने में बहुत आसानी हो जाती है। So this, this is basically correlation as a whole and correlation in research perspective.